Hello everybody, welcome to Mystic World 1111। ये आप लोगों की quick energy update है और हम देखेंगे कि आपके पर्सन की करंट फीलिंग्स और थॉट्स आपके लिए क्या हैं। ये सारे स्टार साइंस की रीडिंग होती है, ये एक शॉर्ट रीडिंग है और बिल्कुल timeless है। सो हम देखेंगे आपके पर्सन आज कैसा फील कर रहे हैं और क्या सोच रहे हैं। सो, सबसे पहले हम ओवरऑल आपके पर्सन की थॉट्स और फीलिंग्स देखेंगे। सिक्स कार्ड्स होंगे कि ओवरऑल फीलिंग्स और थॉट्स के लिए। सो लेट्स स्टार्ट। हमारे पास है मैनिफेस्टेशन, गाइडेंस। तो आप में से कुछ लोग मैनिफेस्ट कर रहे हैं, रिस्क, वेटिंग गेम। सो कुछ लोग इंतज़ार कर रहे हैं, मे बी आपके पर्सन आपका इंतज़ार कर रहे हैं, वो आपको मैनिफेस्ट कर रहे हैं। Envy and then true love. So maybe आपको ये फील होता है कि आप, आप दोनों का ये ट्रू लव था, ट्रू डिवाइन लव था और किसी ने नज़र लगाई है आपके कनेक्शन को, ये कनेक्शन किसी की नज़र की वजह से ख़राब हुआ, ईवल आई की वजह से, किसी की जेलसी की वजह से, किसी ने मे बी मिसअंडरस्टैंडिंग पैदा करवाई। मे बी आपके पर्सन को भी ये फील हो रहा है, या ये इंसान ये सोच रहे हैं कि वो आपसे इतना ज़्यादा प्यार करते हैं, आप उनसे इतना ज़्यादा प्यार करते हैं, किसी की नज़र ना लग जाए, मे बी वो ये सोचते हैं अक्सर बैठकर। सो मे बी आपके पर्सन आपको मैनिफेस्ट करना चाह रहे हैं या आप दोनों, और उनको गाइडेंस चाहिए कि वो क्या करें और वो इंतज़ार कर रहे हैं किसी राइट टाइम का मे बी। सो शायद आप लोग इस वक्त साथ नहीं हैं, उसका रीज़न यही है, इसीलिए मैनिफेस्ट कर रहे हैं एक दूसरे को। लेट्स सी आपके पर्सन की करंट फीलिंग्स और thoughts. Knight of Pentacles, King of Cups. Wow, so this is true love, definitely this is true genuine love. So ये इंसान यही सोच रहे हैं कि हमारा ट्रू जेन्युइन लव है, लेकिन किसी की नज़र ना लग जाए। सो लेट्स सी, हमारे पास है King of Wands. Wow, so I feel के, अम, बहुत पुराना हो सकता है किसी के दिल में बहुत पहले से आपके लिए फीलिंग्स थी जो उन्होंने शेयर नहीं की थी और अब वो रेडी हैं एक्शन लेने के लिए, आगे बढ़ने के लिए। और फिर है the Hanged Man. Bottom of the deck पर हमारे पास है फोर ऑफ पेंटिकल्स। सो कुछ लोगों के लिए अनकन्फेस्ड लव की सिचुएशन भी हो सकती है, बहुत कम लोगों के लिए। मेजॉरिटी uh, के लिए मुझे ये नज़र आ रहा है कि मे बी आपके पर्सन ने uh, बहुत ज़्यादा सोचा है, बहुत ज़्यादा टाइम लिया है एक्शन लेने के हवाले से, कुछ कोई रियल एक्शन लेने के हवाले से, जिसमें ये आ जाता है कि मे बी ऑफिशियल करने के हवाले से इस, इस कनेक्शन को घर वालों को बताने के हवाले से। उससे भी नीचे आप देखें एस ऑफ कप्स है। So this is true divine love. ये इंसान आपके लिए बहुत जेन्युइनली फील करते हैं, बहुत ज़्यादा आपसे प्यार करते हैं और आपके वेल विशर हैं, आपका अच्छा चाहते हैं हमेशा। सो uh, उनके दिल में आपके लिए एक बहुत स्पेशल जगह है। चाहे इस वक्त आप लोग साथ हों ना हों, जो भी आप लोगों की सिचुएशन है इस प्रेजेंट टाइम में, ये इंसान बहुत ज़्यादा आपके बारे में सोच रहे हैं, आपसे स्टिल बहुत ज़्यादा प्यार करते हैं, एनर्जी बहुत ज़्यादा फ्रेश नज़र आ रही है। And with the hanged man उनको कुछ रियलाइज़ हुआ है, ये कोई रियलाइजेशन है जो आपके पर्सन को हुई है। इसको क्लैरिफाई कर लेते हैं क्या रियलाइजेशन है। द हाई प्रीस्टेस, एक और कार्ड हमें चाहिए होगा। कुछ बहुत ज़्यादा उन्होंने ऑब्ज़र्व किया है। ओ गॉड, फोर ऑफ सोर्ड्स, बिल्कुल भी क्लैरिफाई नहीं हो पा रहा है। सो, जहाँ तक मैं समझ पा रही हूँ, फोर फोर किसी के लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है। वो ये है, सम, समझ जो मुझे आया है वो ये है कि आपके पर्सन को रियलाइज़ हुआ है कि इस तरह खामोश रहने से, सोचने से, आ, इस तरह क्लोज्ड ऑफ रहने से कुछ नहीं होने वाला है। उन्हें कोई एक्शन लेना होगा, उन्हें आगे बढ़ना होगा। सो मे बी इस वक्त आप लोगों का कनेक्शन पॉज में है, कोई मूवमेंट नहीं हो रही है, आगे नहीं बढ़ रहे आप लोग, एक ख़ास लेवल से आगे नहीं जा रहा है कनेक्शन। सो आपके पर्सन ये सोच रहे हैं कि उन्होंने बहुत ऑब्जर्व कर लिया, बहुत सोच समझ लिया, अब उनको एक्शन लेना चाहिए, अब उनको आगे बढ़ना चाहिए। ये उनको रियलाइजेशन हुई है बिकॉज़ ये इंसान बहुत सोचते हैं, बहुत ज़्यादा ओवर थिंकर हैं और जब वो इतना ज़्यादा सोचते हैं तो वो कोई एक्शन नहीं लेते हैं। सो मे बी आपने इनका बहुत इंतज़ार किया, इन्हें बहुत टाइम दिया और उनको अब ये रियलाइज़ हो रहा है कि उन्हें अब एक्शन लेना चाहिए, उन्हें अब आगे बढ़ना चाहिए। सो मे बी ये इंसान ख़ुद को प्रिपेयर कर रहे हैं कोई बड़ा एक्शन लेने के लिए, कोई बड़ा डिसीजन लेने के लिए। सो इसलिए ये इंसान इनके दिल में एक डर है कि कहीं नज़र ना लग जाए, कहीं सब चीज़ें ख़राब ना हो जाएं, कहीं आ, कोई मिसअंडरस्टैंडिंग क्रिएट ना हो जाए, ये एक रिस्क होगा। सो मे बी मे बी नहीं, आई फील कि आपके पर्सन खुद को प्रिपेयर कर रहे हैं बड़ा डिसीजन लेने के लिए। So with the waiting game maybe आपने बहुत इंतज़ार किया इस वक्त का, सो फाइनली अब ये इंसान बड़ा डिसीजन कोई लेने वाले हैं इस कनेक्शन को लेकर। सो ये आपकी quick energy update थी। कुछ भी आपके लिए हेल्पफुल रहा मुझे ज़रूर बताइएगा कमेंट सेक्शन में। I will see you in my next video. Till then, love you lots, bye bye.